आर्थिक मंदी अमेरिकी अर्थव्यवस्था के हर क्षेत्र को नुकसान पहुँचा रही है और आम अमेरिकियों के साथ साथ यहाँ के भारतीय भी इसकी चपेट में आ गए हैं। रविशंकर का ये रेस्टोरेंट यूँ तो वॉशिंगटन में खासा मशहूर है, लेकिन पिछले एक साल में बिज़नेस पर असर हुआ है।
एटलीस्ट तो अपना डेली बिजनेस में तो एटलीस्ट बीस बीस से पच्चीस परसेंट अफेक्ट हो रहा है। केटरिंग बिजनेस में और ज़्यादा हो रहा है, एक्चुअली चालीस परसेंट का अफेक्ट हो रहा है। That is present का ट्रेंड हो रहा है, बट uh, चार महीने के बाद तो देखना चाहिए। अप्रैल महीने में तो बाद में मालूम पड़ेगा क्या हो रहा है।
वहीं दूसरी ओर कंपनियों के बंद होने के कारण नौकरी करने वाले भारतीय भी चिंतित हैं। प्राची अग्रवाल एक वकील है और एक वकालत कंपनी के लिए काम करती हैं।
हमारे लिए ऑलरेडी मुश्किल है कि हम आ, किसी लॉ फर्म में मतलब जॉब मिले हमें एंड ऊपर से अभी जब ये फायरिंग हो रही है तो it becomes worse. तो basically it's all about you know demand कम होती है तो काम कम होता है, काम कम होता है तो again you know there less lawyers needed.
अमेरिकी यूनिवर्सिटीज में हर साल हज़ारों भारतीय छात्र पढ़ने आते हैं। इनमें से कई पढ़ाई के बाद यहीं नौकरी करना पसंद करते हैं, लेकिन अब उनके मन में सवाल एक ही है, आगे क्या होगा?
मैं समर में ग्रेजुएट होने वाली हूँ और मेरे मन में डर है कि जॉब मार्केट इतना खराब है कि मुझे जॉब मिलेगा कि नहीं मिलेगा।
लेकिन सबको ये उम्मीद भी है कि अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए पारित आर्थिक मदद पैकेज की रकम जल्द ही अपना असर दिखाना शुरू करेगी।
लोग थोड़ा सा स्केयर हो गए थे तो स्टिमुलस पैकेज आने के कारण अब दोबारा बहुत अच्छा हो रहा है। लोगों में पॉजिटिव एटीट्यूड है तो वो आके अब आगे आ रहे हैं, वो प्रॉपर्टी खरीदने की बात कर रहे हैं, तो इसलिए बहुत अच्छा टाइम आएगा आगे। तो it's going to be affect very good in good way, so हम बड़ी अच्छी पोजीशन में जाएँगे अभी आगे।